Hello students, welcome you to all and कैसे हैं आप सभी। I hope कि आप सभी अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम डेट हमारी पास आती जा रही है तो आपको अच्छे से स्टडी करना है। ओके, तो कल जैसे कि प्रीवियस सेट हमने कल 9 पीएम पर सेट 5 किया था। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो नहीं देख पाए हैं प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक बिलो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर आप देख लेना। उसके बाद जो स्टूडेंट्स अभी तक सेशन को शेयर नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आप सेशन को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ पाएँ, ठीक है। और प्रीवियस सेशन हम लोग में जो है सेट 5 तक कंप्लीट कर चुके थे, ठीक है। सेट 5 पूरा हमारा कंप्लीट हो चुका है। आपको, अ, प्ले, अ, पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर दी गई है, ठीक है। आप TELEGRAM पर जाकर देख सकते हैं, सारी पीडीएफ आपको TELEGRAM पर मिल जाएगी। और ये सेट 6, इसके अंदर 15 क्वेश्चन है। तो आज अपन देखते हैं कि कितने क्वेश्चन अपन से बन सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पर टफ भी दिखेंगे और बहुत सारे इजी भी होंगे, ठीक है। तो चलिए सेट 6 को अपन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, the advantages of text book are. जो टेक्स्ट बुक होती है, टेक्स्ट बुक लाइक बुक्स वगैरह जो होती है, उनका एडवांटेज क्या होता है? Store house of the past knowledge, motivation for student, definite basis of assignment या फिर ऑल ऑफ दिस। तो टेक्स्ट बुक जो होती है उनका एडवांटेज क्या होता है, ये चीज़ आपसे पूछी गई। आप सभी को यहाँ पर कमेंट करना है कि इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा। टेक्स्ट बुक के एडवांटेज, टेक्स्ट बुक के जो है लाभ क्या क्या है। Right answer is option number D. देखो, बच्चों का store house of the past knowledge, ये पुराना जितना भी ज्ञान होता है, स्टोर हाउस होना मतलब कि सारी चीज़ें क्या करके रखती है, स्टोर करके रखती है। मोटिवेशन फॉर द स्टूडेंट, ये बच्चों को मोटिवेट करती है। डिफाइनेट बेसिस ऑफ असाइनमेंट, बच्चों को टाइम टू टाइम यहाँ पर असाइनमेंट्स मिलते रहते हैं। असाइनमेंट इन द सेंस के लाइक बच्चों ने 2 दिन तक स्कूल नहीं गया, ठीक है, तो अब स्कूल नहीं गया तो वो घर पर बैठकर खुद से सेल्फ स्टडी भी कर सकता है, खुद से लेसन को पढ़ के क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर सकता है। तो इस तरीके से डिफाइनेट बेसिस ऑफ असाइनमेंट भी यहाँ पर सही हो जाएगा। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये। ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a laboratory begets and on opportunities to bear. एक लेबोरेटरी जो होती है उसमें बच्चों को क्या-क्या अवसर मिल सकते हैं, रेस्पॉन्स का, क्रिएटिविटी का, एक्टिविटी का या फिर ऑल ऑफ दिस। तो जल्दी से आप सभी कमेंट करेंगे कि इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा। क्या बच्चों का रेस्पॉन्स यहाँ से जनरेट होने को मिल सकता है, क्या बच्चों के अंदर क्रिएटिविटी आती है, क्या बच्चे एक्टिविटी करते हैं लेबोरेटरी में जाकर, या फिर इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। तो राइट आंसर इज यहाँ पर है ऑल ऑफ दिस। बच्चों रेस्पॉन्स जनरेट करते हैं, मतलब कोई भी एक्टिविटी यदि वो करेंगे, सबसे पहली चीज़ तो कि बच्चों के अंदर लेबोरेटरी में जाने से क्रिएटिविटी आती है, नए नए वो एक्सपेरिमेंट करना सीखते हैं। बच्चे यहाँ पर एक्टिव लर्नर के रूप में पार्टिसिपेट करते हैं तो वो एक्टिविटी बेस्ड वर्क करते हैं और यहाँ पर जो भी उन्होंने कार्य किया मतलब उनका एक रेस्पॉन्स जनरेट होता है, तो ये चीज़ भी यहाँ पर सही है। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा option number D. Next question पर मूव करते हैं।
The essential elements of the evaluation approach are. देखो ये दो क्वेश्चन काफ़ी इजी थे, इसलिए मैंने थोड़ा इसको फास्ट पढ़ा दिया है और आई थिंक इससे पहले वाले कभी सेशन हुए थे तो उसमें हम लोग ये दो क्वेश्चन पहले भी कंप्लीट कर चुके हैं। आई थिंक इसी तरीके के कुछ क्वेश्चन थे वो। अब इसको समझो, the essential elements of the evaluation approach are. कुछ इसेंशियल एलिमेंट क्या होते हैं इवेल्युएशन के? इवेल्युएशन को बोला जाता है मूल्यांकन के। Instructional objective, change behaviour, learning experience या फिर ऑल ऑफ दिस। बच्चों का जब हम लोग इवेल्युएशन कर रहे हैं तो उसके कुछ एलिमेंट्स, उसके भाग, उसके हिस्से, उसके तत्व क्या क्या होते हैं, यूँ कुछ पूछा हुआ है आपसे, ठीक है। इवेल्युएशन अप्रोच के क्या क्या तत्व होते हैं। तो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव, कुछ हमारे पास ऑब्जेक्टिव रहता है इवेल्युएशन करने का, बच्चों का बिहेवियर एनालिसिस करने का पर्पस रहता है कि बच्चों के व्यवहार में क्या क्या परिवर्तन आ रहे हैं। यहाँ पर बच्चों का लर्निंग एक्सपीरियंस ऐड होता है, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, चारों ही चीज़ें इंक्लूड रहती है, तीन चीज़ें तो ये हो गई, ठीक है। और टीचर का एक्सपीरियंस, टीचर का भी एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है। यहाँ पर टीचर खुद को सेल्फ एनालिसिस कर लेता है कि मैंने अभी तक जितनी भी मेथड का यहाँ पर प्रयोग किया है, यूज़ किया है बच्चों को पढ़ाने के लिए, क्या वो सुटेबल है बच्चों के लिए। इफ़ सुटेबल है तो कंटिन्यू रखो और सुटेबल नहीं है तो उसके अंदर कुछ चेंजेस लाना आवश्यक है, ओके। तो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव भी सही है, चेंजिंग बिहेवियर, चेंजेस बिहेवियर भी सही है, ठीक है। और यहाँ पर जो लर्निंग एक्सपीरियंस ये भी यहाँ पर सही है, ओके। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the purpose of evaluation. Evaluation मूल्यांकन का पर्पस क्या है? To know the, to know about behaviour changes, relationship building, team work, all of this. तो इवेल्युएशन मूल्यांकन का पर्पस क्या होता है? सेम क्वेश्चन पूछा हुआ है, बाकी ऑप्शन थोड़े अलग हैं। To know about behaviour changes, ठीक है, वो यहाँ पर मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी है, इसको आप चेंजेस कर देना, ठीक है। चेंजेस की spelling C H N G E, और ज़्यादा चेंजेस आते हैं तो एस अपन लगा देते हैं। चलो वापस से क्वेश्चन पर आ रहे हैं। The purpose of evaluation to know about behaviour changes. बच्चों के बिहेवियर चेंजेस का हम लोग एनालिसिस करते हैं, हमें बच्चों के बिहेवियर, उनके व्यवहार के बारे में पता चलता है। रिलेशनशिप बिल्डिंग, यहाँ पर बच्चे के रिलेशनशिप बिल्डिंग, रिलेशनशिप बिल्डिंग क्या होता है? हमारा व्यवहार, एक तरीके से हमारा जो रिश्ता है वो दूसरों के साथ कैसा है, फ्रेंडली है या हम दूसरे लोगों से बातचीत नहीं करते, तो एक वो व्यवहार वाली बात आ गई कि आप लोगों का जो रिश्ता है वो दूसरों के साथ कैसा है। टीम वर्क और ऑल ऑफ दिस। तो देखो इवेल्यूशन के पर्पस ही यही होते हैं, हम लोग मूल्यांकन क्यों करते हैं? ताकि बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा, उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी आ पाए, ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिविटी आए, बच्चा कहाँ पर लैक कर रहा है पढ़ने में, कुछ कमी उसके अंदर रह गई है तो उसको हम लोग यहाँ पर ओवरकम कर सके या फिर ख़त्म कर सके। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। सारे पॉजिटिव सेंस दे रहे, कोई भी यहाँ पर आपको नेगेटिव मीनिंग नहीं दे रहा है, तो राइट आंसर यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो अगेन सेम क्वेश्चन है, बाकी आपको जितने भी एग्जाम में अभी तक इवेल्युएशन के क्वेश्चन पूछे हुए थे कि डेफिनेशन से रिलेटेड, वो सारे यहाँ पर सेट किए हुए हैं, ठीक है। अब देखो ऑप्शन वापस से अलग है लेकिन क्वेश्चन सेम है। देखो अब इससे पहले अपन करके आए थे कि the purpose of evaluation, purpose क्या होता है, पर्पस यानी कि इसका जो पीछे का मोटिव है, लक्ष्य, वो क्या है, ठीक है। और द एसेंशियल एलिमेंट्स, ठीक है, इवेल्युएशन के अप्रोच जो है उसके एसेंशियल एलिमेंट्स, उसके तत्व क्या क्या है, ठीक है। दो क्वेश्चन तो ये हो गए। अब यहाँ पर पूछा है इवेल्युएशन की definition, evaluation is the process of dash dash dash, अब आपको यहाँ पर फिल करना है। तो इस तरीके से आपसे यहाँ पर इवेल्युएशन की डेफिनेशन पूछी हुई है। चलो आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन आपके सामने दिख रहे हैं चारों आपको। Determine the extent of the object, one second, determine the extent of the achievement of objective objectives, comparing the outcome of the instructor, ascertaining the quality value of outcome, या फिर ऑल ऑफ दिस। तो देखो evaluation is the process, evaluation कैसी प्रोसेस है ये आपसे पूछा हुआ है। Determine the extent of the achievement of the objective, बच्चों के अचीवमेंट को हम लोग यहाँ पर देखते हैं, डिटरमाइन करते हैं, उनको जज करते हैं, उनको मेज़र करते हैं इस तरीके से, ठीक है। मतलब एक तरीके से देखना कि बच्चे के पास क्या क्या अचीवमेंट्स हैं। Comparing the outcome of the instructor, instructor के आउटकम को कंपेयर करना एक तरीके से। Ascertaining the quality value of outcome, देखो एसरटेन करना जो रिजल्ट, आउटकम यानी कि एक तरीके से जो रिजल्ट निकल कर आ रहा है उसको एसरटेन करना, या फिर ऑप्शन डी है हमारे पास ऑल ऑफ दिस। तो क्या लग रहा है आपको यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है, इवेल्युएशन में हम लोग करते क्या हैं? तो इवेल्युएशन का एक छोटा सा अपन आइडिया ले लेते हैं, ब्रीफ आइडिया ले लेते हैं। जब हम लोग इवेल्युएशन पढ़ रहे होते हैं, मूल्यांकन पढ़ रहे होते हैं, तो हम लोग सबसे पहली चीज़ तो ये पढ़ते हैं कि ये विद्यार्थी केंद्रित होता है, ठीक है। जहाँ पर स्टूडेंट सेंटर्ड ये प्रोसेस होती है एक तरीके से, जहाँ पर हम लोगों को बच्चों के अंदर जितनी भी कमियाँ हैं उनको दूर करने की आवश्यकता होती है, ठीक है, पहली चीज़ तो ये। उसके बाद यहाँ पर जो टीचर होता है वो खुद का सेल्फ एनालिसिस कर लेता है कि यहाँ पर मुझ में कोई कमी हो रही है तो वो भी दूर हो जाए, ठीक है। अब बच्चों के अंदर जो भी कमी है वो सारी चीज़ें दूर हो जाती है। बच्चों का यहाँ पर ए टू जेड सारा रिकॉर्ड रखा जाता है। आपने पढ़ा है पोर्टफोलियो के बारे में, अपन पढ़ चुके हैं। पोर्टफोलियो में क्या चीज़ें आती है, पोर्टफोलियो में यही होता है कि बच्चों का सारा ए टू जेड, उसने क्या क्या स्कूल के अंदर एक्टिविटी की, out of the school, state level पर कोई कॉम्पिटिशन किया है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, नेशनल लेवल पर कोई भी कॉम्पिटिशन किया, उसने क्या क्या सर्टिफिकेट, क्या क्या ट्रॉफीज अचीव करी है, वो सारा रिकॉर्ड उस पोर्टफोलियो के अंदर रहता है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर रहती हैं, ठीक है। यदि वो बच्चा नेशनल लेवल पर बीट कर रहा है अदर पर्सन के साथ, अदर स्टूडेंट्स के साथ, तो वो स्कूल का भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, ठीक है। तो जब इसका एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनेगा तो उसमें ये चीज़ें मेंशन रहेगी। तो इस तरीके से सारी चीज़ें बच्चे की, वही सेंस हम बोल सकते हैं कि ए टू जेड सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड रहेगी, ठीक है।
और इसी के अंदर हमारा सीसीई भी आ जाता है, यानी कि कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, सतत व व्यापक मूल्यांकन हम लोग हिंदी में बोलते हैं। तो इसके अंदर क्या चीज़ें आती है, इसके अंदर ये चीज़ें आती है कि बच्चे ने उसका जो हम लोग कंटिन्यू और लगातार, ठीक है, ब्रॉड लेवल पर और कंटिन्यू उसका मूल्यांकन करते रहते हैं। उसका मूल्यांकन करने से हमें पता चलता है कि बच्चा स्कूल टाइम में कितनी एक्टिविटी कर रहा है और एग्जाम में उसका परफॉर्मेंस कैसा है। मतलब ए टू जेड बच्चे के बारे में सारी चीज़ें यहाँ पर रहती है, ठीक है। और comparing the outcome of the instructor का मीनिंग होता है कि यहाँ पर जो इंस्ट्रक्टर है, जो इंस्ट्रक्टर कौन होता है, जो इंस्ट्रक्शन देता है, ठीक है, वो भी अपने जो आउटकम्स है, मतलब उसके जो भी आउटपुट या जो भी रिजल्ट है उसको कंपेयर करता रहेगा। Ascertaining the quality of value of outcome, ascertain करना मतलब कि बढ़ाना, the quality value of outcome बढ़ाना मतलब आउटकम जो रिजल्ट है उसकी क्वालिटी वैल्यू को बढ़ाना, मतलब उसके अंदर और, और अच्छे से इनपुट डाल, डालना, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कि जो भी टीचर पढ़ा रहा है उसमें और अच्छे से इम्प्रूवमेंट लेकर आना, एसरटेन उस चीज़ को करना, तो ये चीज़ भी सही है, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ समझ आई कि वैल्यूएशन क्या है। वैल्यूएशन एक तरीके की प्रोसेस है जहाँ पर determine the extent of the achievement of the objective, comparing the outcome of the instructor, ascertaining the quality value of outcome. तो ये तीनों ही चीज़ें यहाँ पर सही लग रही है, तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, relationship building education and language, मतलब एक एजुकेशन और लैंग्वेज के बीच में एक रिलेशनशिप कैसा होता है। Mostly education is given and taken by language, language is learn by education, relationship of language and education is unclear, या there is a no relationship between education and language. तो आपसे पूछा है कि एक एजुकेशन यानी कि शिक्षा और लैंग्वेज यानी कि भाषा, इन दोनों के बीच में, बिटवीन मतलब कि बीच में, रिलेशनशिप मतलब कि संबंध, इन दोनों के बीच में संबंध कैसा है, इन दोनों का रिलेशन कैसा है। तो सही आंसर आपको क्या लग रहा है, क्या चीज़ लग रही है कि जो हाँ क्लिक कर रही है माइंड में कि हाँ ये चीज़ सही हो सकती है। क्या आपने कभी ऐसा सुना है क्या एजुकेशन और लैंग्वेज का कोई रिलेशन ही नहीं है? ठीक है, तो ये ऑप्शन डी तो ये बोल रहा है कि देखो आप ऐसा मानते हो क्या कि there is a no relation between education and language, यदि मानते हो तो ऑप्शन डी आंसर करो। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि इन दोनों के बीच में रिलेशन है बट वो कुछ फिक्स नहीं है कि किस तरीके का है, दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट भी हो सकते हैं, नॉट डिपेंड भी हो सकते हैं, तो ऐसा कुछ है क्या? या फिर language is learn by education, कोई भी भाषा हो आप उसको एजुकेशन से ही लर्न कर सकते हो क्या? या फिर mostly education is given and taken by language, क्या चीज़ आपको सही लग रही है? देखो right answer is option number one, mostly education is given and taken by language. हम बच्चों को एजुकेशन, हम बच्चों को शिक्षा दे सकते हैं, ठीक है, तो किस माध्यम से दे सकते हैं? एक भाषा, एक लैंग्वेज के माध्यम से दे सकते हैं जो कि कम्युनिकेटिव पर्पस की हो, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, फ्रेंच हो, बट हम लोग क्या कर रहे हैं, एजुकेशन दे सकते हैं। तो किसके माध्यम से आप लोग यहाँ पर दे पाएंगे? एजुकेशन, सॉरी लैंग्वेज के माध्यम से दे पाएंगे, ठीक है।
अब एक चीज़ यहाँ पर सेकंड, जैसे थर्ड और फोर्थ तो हम काट दिए, अब यहाँ पर ये चीज़ पता चलती है कि सेकंड हमने गलत क्यों किया। तो देखो language is learn by education, याद करो उस पुरानी सदी को जिसमें कोई भी न के बराबर लोग स्कूल जाते थे, ठीक है। हमारे घर में भी ओल्ड एज पीपल होंगे, ठीक है, हमारे दादा दादी हो सकते, कोई भी हो सकते, तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि आप लोग कभी स्कूल नहीं गए, फिर आपको लैंग्वेज, आपको हिंदी कैसे याद है, आपको आपकी मदर टंग लैंग्वेज कैसे याद है। तो हर बार एजुकेशन नीड नहीं होती है लैंग्वेज को सिखाने के लिए, ठीक है। तो ये कोई ओनली सोर्स नहीं है किसी भी लैंग्वेज को सीखने का, क्या एजुकेशन, इसलिए ये वाला ऑप्शन यहाँ पर गलत हो गया है कि language is learn by education, language को आप लर्न कर सकते हैं किसके थ्रू, एजुकेशन के थ्रू, तो ये चीज़ यहाँ पर गलत हो गई, ठीक है। तो ये थोड़ा लग रहा था कि हाँ मोस्टली, मोस्टली ऐसा होता है कि बच्चे जब एजुकेशन लेते हैं वो किसके माध्यम से लेते हैं, लैंग्वेज के माध्यम से। तो ये मोस्टली एक पॉसिबिलिटी वाला संकेत हमको दे रहा है, इसलिए हमने इसका आंसर ऑप्शन नंबर वन कर दिया, ठीक है। आगे बढ़ते कोई भी डाउट हो तो बताते रहना, ठीक है, ताकि कमेंट सेक्शन आप यहाँ पर नहीं, जो हम लोग लाइव चैट कर रहे हैं इसके अंदर नहीं, क्योंकि हो सकता है बहुत बहुत सारी बार जो होता है मैं ये कमेंट नहीं पढ़ पाती हूँ, जैसे ये वीडियो कंप्लीट होगा, हमारा सेशन कंप्लीट होगा, ये चैट यहाँ से डिलीट हो जाएगी। डाउट आ रहा है तो बाहर कमेंट सेक्शन में जाकर लिखना, ठीक है। यहाँ वाली चैट जब तक सेशन चल रहा है तब तक ही रहेगी, उसके बाद वो ख़त्म हो जाती है, डिलीट हो जाती है, ठीक है, हट जाएगी यहाँ से। तो डाउट आता है और आप जो भी आंसर यहाँ पर बोलते हैं वो बाहर आपको कमेंट बॉक्स में जाकर बताने होते हैं, ओके। तो जो 9 पी एम पर डेली ये सेशन अटेंड कर रहे हैं उनको कमेंट बॉक्स में जाकर बाहर कमेंट करना होगा यदि कोई भी डाउट आता है तो। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास लैंग्वेजेस। लैंग्वेज क्या होती है? Exchange of thoughts, symbol of sound, inscribed thought and experience या फिर यूज़ ऑफ सेंटेंस। तो इसको क्या एक्सप्लेनेशन की नीड है कि भाषा, लैंग्वेज की डेफिनेशन क्या होती है। लैंग्वेज एक तरीके का हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग हिंदी में पढ़ते हैं भाषा, ठीक है, नाइन्थ क्लास में हमारा भाषा के ऊपर हिंदी में एक चैप्टर भी आता है, ठीक है, जैसे कि हम लोग पूरा भाषा समझते हैं कि भाषा लैंग्वेज होती क्या है, जहाँ पर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से कम्युनिकेट कर सकता है, बातचीत कर सकता है, ठीक है, एक व्यक्ति दस अलग अलग लोगों से बातचीत कर सकता है, उनके बीच में बातचीत चल रही है, वो क्या कर रहे हैं, भाषा क्या होती है, विचारों का आदान प्रदान। आदान प्रदान को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, यदि हो सकता है आपको हिंदी में याद हो तो ट्रांसलेट कर लो। आदान प्रदान करना मतलब कि कुछ गिवन टेकन टाइप का कुछ, मतलब कि कोई दे रहा है तो कोई ले रहा है, कोई मतलब अपने विचार दे रहा है तो कोई उसको क्या कर रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है। मतलब यहाँ पर विचारों का क्या चल रहा है, आदान प्रदान चल रहा है, मतलब कि क्या चल रहा है, एक्सचेंज चल रहा है। किसका एक्सचेंज चल रहा है, थॉट्स यानी कि विचारों का क्या चल रहा है, आदान प्रदान चल रहा है, ठीक है। तो एक सही डेफिनेशन जैसे कि व्हाट इज़ लैंग्वेज, ठीक है, व्हाट इज़ लैंग्वेज, तो language is exchange of thoughts, तो ये एक डेफिनेशन बन गई हमारी, language is exchange of thoughts. तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। कोई भी डाउट यहाँ पर नहीं होना चाहिए आपको। आगे बढ़ते हैं, Communication is called, sorry communication is called, ये आपका कल का होमवर्क भी था। Transport of feelings and ideas to other, to observe feeling and ideas, ठीक है। तीसरा ऑप्शन है exchange of feeling and ideas और नन ऑफ दिस। यदि आपको प्रीवियस क्वेश्चन नंबर 8 अच्छे से समझ में आया होगा तो आप इसका बिना किसी कन्फ्यूजन के साथ आंसर आप कर सकते हैं। देखो कम्युनिकेशन की बात हुई है, ठीक है, लैंग्वेज हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं, कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। फिर आपसे इधर उल्टा पूछ लिया है, पहले पूछा था लैंग्वेज क्या है तो हमने बोला था एक्सचेंज ऑफ थॉट्स, विचारों का आदान प्रदान है। अब आपसे पूछ लिया है, पहले वहाँ पर हो गया था कि लैंग्वेज हम क्यों यूज़ करते हैं, कम्युनिकेटिव बातचीत करने के लिए यूज़ करते हैं ताकि हम अपने विचारों का आदान प्रदान कर सकें। अब आपसे पूछ लिया गया है कि कम्युनिकेशन क्या होता है, ठीक है, तो transport of feeling and ideas to other, हम लोग अपने विचारों को ट्रांसपोर्ट कर पाएँ, to observe feeling and ideas, हम ऑब्जर्व कर पाए इन द सेंस कि लाइक महसूस कर पाए, ठीक है, exchange of feeling and ideas या फिर नन ऑफ दिस। तो आपको क्या लग रहा है, एक ही आंसर हमको चूज़ करना है, ठीक है। तो कम्युनिकेशन का मीनिंग क्या होता है, अभी हम लोग पढ़ के आए थे कि लैंग्वेज क्या होती है, एक्सचेंज ऑफ फील, थॉट्स, तो यहाँ पर भी आंसर हमारा वही होगा, exchange of feeling and ideas. Right answer क्या हो जाएगा हमारा, option number C, exchange of feeling and ideas. अब आप सोचो कि ये महसूस करना, तो महसूस करने में सिर्फ महसूस ही करते रह जाओगे, कम्युनिकेट कब करोगे? महसूस करना तो एक टाइप का आपका लिसनिंग हो गया, ठीक है, सामने वाले ने जो भी बोला आपने सिर्फ सुन लिया, तो सिर्फ सुनना कम्युनिकेट करना होता है क्या? कम्युनिकेशन करने में दो चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। कौन सी दो चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है? देखो, दो लोगों का कम्युनिकेशन करने के लिए मिनिमम कितने लोगों का होना आवश्यक है, तो कम्युनिकेशन करने के लिए मिनिमम दो लोगों का होना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है, ठीक है। ये दो लोग हैं, दो लोग होंगे मिनिमम, दो लोग, मोर देन टू भी हो सकते हैं, बारह भी हो सकते हैं, हज़ार भी हो सकते हैं, लाखों भी हो सकते हैं, ठीक है, बट मिनिमम दो लोग होंगे तभी कम्युनिकेशन पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। अब वो चाहे फ़ोन पर कम्युनिकेट कर रहे हो, ठीक है, चैट कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, लेकिन दो लोग होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। अब ये दो राक्षस जो है एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हैं, अपने विचारों का आदान प्रदान कर रहे हैं, ये कुछ बोल रहा है, ठीक है, कि आज इस, आज इसको मारना है, इसको मारना है, क्योंकि राक्षसों का काम ही यही होता है, ठीक है। तो ये बोल रहा है, ये पूरा इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये उसको फॉलो कर रहा है, ये दोनों के बीच में बातचीत चल रही है, ठीक है। अब देखो ये चीज़ तो हो रही है कि सिर्फ महसूस करना, सिर्फ ऑब्जर्व करना सामने वाले को, तो ये चीज़ गलत हो गई, ठीक है। अब ये क्यों गलत हुआ, देखो हम लोग बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, सामान को इधर से उधर ले जाना। तो आप मान लो कि यहाँ पर एक ट्रक खड़ी हुई है, ठीक है, इस ट्रक का कार्य क्या है कि जितना भी सामान है, ट्रक या बस जो भी मान लो आप इसको, ठीक है। अब ये क्या कर रही है, इस सामान को, इसके अंदर बहुत सारे फ्रूट्स रखे हुए, इस सामान को इसको इस यहाँ तक, ये जो गोदाम है, ठीक है, यहाँ तक लेकर जाना है। तो ये क्या कर रही है, इसको यहाँ पर लेकर चली जाएगी। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि ये ट्रांसपोर्ट का काम कर रहा है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि ये ट्रक वापस से इधर से भर कर आएगा, ठीक है। जैसे कि एक व्यक्ति हो गया, एक व्यक्ति ने इसको बोल दिया, ठीक है, अब ज़रूरी नहीं कि इसने अपने विचार को इधर ट्रांसपोर्ट किया है तो क्या रिटर्न में भी इसको रिप्लाई मिलेगा, पॉसिबिलिटी नहीं है। तो कम्युनिकेशन में क्या होता है कि आप अपने विचारों का आदान प्रदान करें, जब सामने से आप बोल रहे हो तो सामने वाला भी आपको जवाब दे, तो एक तरीके से exchange of feeling and ideas is communication. ठीक है, तो ये कम्युनिकेशन की हमारी डेफिनेशन हो गई। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी। ट्रांसपोर्ट करना सिर्फ एक साइड से वन वे कम्युनिकेशन होता है, एक साइड से हम लोग कम्युनिकेशन कर सकते हैं, और एक्सचेंज करना मतलब टू साइड होगा, बाई डायरेक्शनल होगा, जहाँ पर इधर से भी मैसेज होगा और दूसरी साइड से भी मैसेज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एम ऑफ लैंग्वेज। किसी भी लैंग्वेज का, किसी भी भाषा का एम लक्ष्य क्या होता है? स्पीच, कम्युनिकेशन, रिसर्च या फिर नन ऑफ दिस। तो ये क्वेश्चन सेम है हमारा, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है कि एम का मतलब होता है लक्ष्य। ठीक है, एम का मतलब क्या होता है? लक्ष्य। तो भाषा का लक्ष्य क्या होता है? स्पीच, स्पीच देना, कम्युनिकेशन करना, रिसर्च करना या फिर नन ऑफ दिस। तो लैंग्वेज का जो लक्ष्य होता है वो होता है कम्युनिकेशन करना, बातचीत करना, जहाँ पर दो लोग अपने विचारों का क्या कर रहे हैं, आदान प्रदान कर रहे हैं, exchange of feelings, exchange of thoughts, exchange of ideas. तो right answer is option number B. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, वेयर डज, देखो एक बार मैं पूरा इसको स्क्रीन पर लेकर आ रही हूँ। Where does a child learn a standard form of language, जहाँ पर एक बच्चा जो है स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ लैंग्वेज, किसी भी भाषा को एक स्टैंडर्ड तरीके से कब सीखता है। भाषा के दो तरीके होते हैं, एक नेचुरली सीखना जिसे हम लोग एल वन बोलते हैं, और standard form like L two, target language, L three, आप उसे कुछ भी बोल सकते हो। तो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ लैंग्वेज कब सीखता है? सोसाइटी से सीखता है, घर से सीखता है, क्लास से सीखता है या फिर स्कूल से सीखता है। तो नॉर्मली यदि हम बात करें तो बच्चा जब स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ लैंग्वेज सीखना चाहता है तो उसे किसकी मदद चाहिए होगी? स्कूल की मदद चाहिए होगी। तो सही आंसर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगर यहाँ पर पूछा जाता आपसे कि बच्चा किसी भी लैंग्वेज को नेचुरली कब एक्वायर करता है, तो वो अपने होम से, अपने घर से नेचुरल भाषा को सीख सकता है। तो राइट आंसर वहाँ पर ऑप्शन नंबर वन हो सकता था, लेकिन अभी यहाँ पर आपसे स्टैंडर्ड फॉर्म की बात की हुई है कि स्टैंडर्ड तरीके से कब सीखता है, तो स्टैंडर्ड तरीके से वो स्कूल में सीखता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी थोड़ा इजी है। Teaching of prose includes, prose का मीनिंग क्या होता है? एक तरीके से आप बोल सकते हैं गद्य। गद्य में क्या होता है, बड़े बड़े से पैराग्राफ रहते हैं। तो जब आप बच्चों को प्रोज पढ़ा रहे होते हैं तो उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें हो सकती है, लाइक बड़े बड़े जो पैराग्राफ होते हैं वो किस तरीके के हो सकते हैं, क्या वो ऐसे निबंध के फॉर्म में हो सकते हैं, क्या वो स्टोरी के फॉर्म में हो सकते हैं, क्या वो बायोग्राफी के फॉर्म में हो सकते हैं। तो क्या लग रहा है आपको यहाँ पर राइट आंसर क्या हो सकता है? Right answer is option number T. Prose हमारे जो रहते, गद्य जो हमारे थे ऐसे निबंध फॉर्म में हो सकते हैं, हम निबंध दो से तीन पेज के भी लिखते हैं, ठीक है। स्टोरी कोई कहानी लिख रहे हैं तो वो भी पैराग्राफ फॉर्म में ही आएगी, ठीक है। बायोग्राफी लिख रहे हैं, किसी की जीवनी लिख रहे हैं तो वो भी एक बड़ा सा पैराग्राफ होगा, ठीक है, एक निबंध टाइप हमको लगेगा। तो ये सारी चीज़ें प्रोज के अंदर इंक्लूड रहती है। वर्ड्स जो हमारी कविता होती है इसमें स्टैंजा, छोटे छोटे से पॉइंट, छोटे छोटे से लाइंस होती है, ठीक है, जिसमें जहाँ पर राइम शब्दों का बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, ठीक है। तो प्रोज के भी बात हो रही है तो यहाँ पर सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, option number D. Okay, next question पर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारे पास। देखो अभी तक तो हम बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन कर रहे थे, अब थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है, लंबा क्वेश्चन है, इसको पूरा आप अच्छे से पढ़ेंगे। देखो चलो इसको आप अच्छे से पढ़ने का ट्राई करो। सबसे पहले लिखा हुआ है constructivism is a theory where student. Constructivism जो है एक प्रकार की थ्योरी है। कंस्ट्रक्टिविज्म कुछ होगा, यदि आपको हिंदी मीनिंग पता है तो आप आसानी से समझ गए होंगे, नहीं तो हम लोग कोई दिक्कत नहीं है, पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं, ऑप्शन से कहीं ना कहीं कुछ तो हिंट मिल ही जाएगी, कुछ ना कुछ आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो कंस्ट्रक्टिविज्म कुछ होता होगा, ठीक है। अभी मैं भी सोचती हूँ कि मेरे को भी नहीं पता है कंस्ट्रक्टिविज्म का मीनिंग क्या है। Study a variety of dissimilar samples and draw a well founded conclusion, ठीक है। कुछ ऐसा बोला है कि जहाँ पर आप अलग-अलग वैरायटी के डिसिमिलर, कोई एक दूसरे से मैच नहीं खाता हुआ सैंपल्स का स्टडी करते हो and draw a well founded conclusion, उनका बहुत अच्छे से आप कंक्लूजन निकालते हो, मतलब एक रिजल्ट निकालते हो। तो ऐसा कुछ कंस्ट्रक्टिविज्म हो सकता है क्या? अगला पढ़ते हैं, form their own understanding and knowledge of the world, ठीक है, ये वाला form their own understanding and knowledge of the world through experiencing things and reflecting on those experiences. मतलब फॉर्म देयर ओन अंडरस्टैंडिंग, अपनी खुद की अंडरस्टैंडिंग और नॉलेज से, दुनिया के नॉलेज से, मतलब उसके पास हो सकता है बहुत सारा ज्ञान हो, कुछ एक्सपीरियंस से, थ्रू एक्सपीरियंस थिंग मतलब पूर्व अनुभव से, हिंदी में ट्रांसलेट कर दूं तो अपनी समझ से, अपना ज्ञान, उसके पास जो भी ज्ञान है उसका पुराना जो एक्सपीरियंस है और उसके पास वो चीज़ें उसे रिफ्लेक्ट करती है, मतलब उस and reflecting on those experience, मतलब उसका पुराना ज्ञान, सारा जितना भी ज्ञान, जितना भी अनुभव, जितना भी नॉलेज उसने दुनिया से गेन किया है, उसके ऊपर आधारित होना ही कंस्ट्रक्टिविज्म होता है, ठीक है। वापस से आगे बढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट हमें बोल रहा है, वन सेकेंड, देखो तीसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, आर फैसिलिटेट, उसे फैसिलिटेट किया जाता है बाय किसके द्वारा, the teacher and use of variety of media to research and create their own theories. ये फैसिलिटेट किया जाता है, इसे मदद किया जाता है, इसे सहायता दी जाती है, इसे आगे बढ़ाया जाता है। ये सारे मीनिंग आप यहाँ पर ले सकते हो टीचर के द्वारा, और बहुत सारी मीडिया का यहाँ पर यूज़ किया जाता है ताकि बच्चा जो है खुद की एक थ्योरी बना सके, उस थ्योरी का निर्माण कर सके, अपनी खुद से एक थ्योरी बना सके।
अगला है construct their own learning aids thereby gaining hand on experience. ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा जो है यहाँ पर क्या कर सके, लर्निंग एड्स, ठीक है, कंस्ट्रक्ट कर पाए यानी कि निर्मित कर पाए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा वो एक्सपीरियंस, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज को क्या कर पाए बच्चा, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज को गेन कर पाए। तो आपको चार ऑप्शन यहाँ पर समझ में आ गए होंगे। तो कहीं ना कहीं हिंट लग रही होगी कि कंस्ट्रक्टिविज्म किससे रिलेटेड हो सकता है। कहीं ना कहीं हमारा कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्टिविज्म में ही एक शब्द छुपा हुआ है। देखो कंस्ट्रक्टिविज्म को ध्यान से देखो, इसमें आपको एक शब्द छुपा हुआ मिलेगा। कंस्ट्रक्टिविज्म किससे मिलकर बना है? कंस्ट्रक्टिविज्म मिलकर बना है कंस्ट्रक्ट। कंस्ट्रक्ट करना, कंस्ट्रक्शन का मीनिंग क्या होता है? हम लोग कंस्ट्रक्शन साइट पर जा रहे हैं, हम लोग निर्माण साइट पर जा रहे हैं जहाँ पर बिल्डिंग बन रही होती है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ निर्माण से संबंधित है, किसी न किसी चीज़ का निर्माण करना, किसी न किसी चीज़ का संरचना, किसी न किसी चीज़ का ढांचा तैयार करना, ठीक है। तो कंस्ट्रक्टिविज्म को हम लोग समझते हैं कि संरचनावाद, ठीक है। हम लोग बहुत सारी ब्रांचेस पढ़ते हैं ज्ञान की, जैसे मनोविज्ञान हो गया, उसमें संरचनावाद हो गया, व्यवहारवाद हो गया, ठीक है, इस तरीके से गेस्टाल्टवाद हो गया। तो ये कंस्ट्रक्टिविज्म क्या है, एक तरीके से हमारा संरचनावाद है, ठीक है। वापस से क्वेश्चन पर आते हैं। इसने पूछा था कि कंस्ट्रक्टिविज्म का मीनिंग क्या होता है। कंस्ट्रक्टिविज्म एक थ्योरी होती है जिसमें क्या होता है, जहाँ पर हिंदी में यदि समझ में आता है कि संरचनावाद क्या होता है, तो जहाँ पर बच्चे जो है अपने ज्ञान का निर्माण खुद से करते हैं, ज्ञान की संरचना खुद से करते हैं। तो किसमें ये चीज़ आपको लग रही थी कि हाँ ये चीज़ यहाँ पर मेंशन हो रही है? तो देखो, are facilitate by the teacher and the use of variety of research and create their own theories. रुको, पूरा ऑप्शन हम लोग यहाँ पर देखते हैं, पूरा ऑप्शन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है तो डिस्प्ले होने में भी थोड़ी दिक्कत होगी इसको। देखो यहाँ पर क्या चीज़ बताई जा रही है, देखो अभी हमने थर्ड ऑप्शन पढ़ा था तो थर्ड ऑप्शन को ही पहले समझते हैं। आर फैसिलिटेट, कौन सा ऑप्शन पढ़ा था अभी, चलो एक कोई काम नहीं, तीन से स्टार्ट कर लेते हैं। Are facilitate by the teacher and use of variety of media to research and create their own theories. तो यहाँ पर हमने जब कंस्ट्रक्टिविज्म की थ्योरी पढ़ी है, संरचनावाद को हमने पढ़ा है, क्या वहाँ पर मीडिया या फिर ये जो एड्स होते हैं, लर्निंग एड्स जो होते हैं, क्या इसका कहीं से कहीं तक यूज़ होता है क्या? नहीं, इसका नहीं होता है। तो थर्ड एंड फोर्थ यहाँ पर गलत हो जाएंगे। अब आते हैं अपन फर्स्ट एंड सेकंड पर। फर्स्ट और सेकंड हमें क्या बोल रहा है? फर्स्ट बोल रहा है study of variety of dissimilar samples and draw a well founded conclusion. तो ये चीज़ भी सेट नहीं हो रही कि कुछ अलग अलग चीज़ों को पढ़कर एक कंक्लूजन निकालना, क्या ये कंस्ट्रक्टिविज्म होता है क्या? नहीं। अगला पढ़ते हैं, form their own understanding and knowledge of the world though through experience things and reflecting on those experience. बच्चा क्या है, खुद से कंस्ट्रक्टिविज्म मतलब कि संरचना करना, निर्माण करना। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, अपनी खुद की समझ से, अपने पुराने अनुभव से, मतलब ये यहाँ पर थ्रू एक्सपीरियंस, अनुभव से पूरे उसका क्या निर्माण करता है, अपना जो ज्ञान है उसका निर्माण करता है। किसके थ्रू? एक्सपीरियंस के थ्रू, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी।
देखो एक बार मैं पढ़ रही हूँ option number B, form their own understanding and knowledge of the world through experience things and reflecting on those experience. ये सारी चीज़ें किसकी होती है? कंस्ट्रक्टिविज्म की होती है, जहाँ पर व्यक्ति या बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं करता है, ज्ञान की संरचना खुद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है हमारे पास। चलो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 14। अब इसको समझो आपकी क्या बोल रहा है। Students who do not have the opportunities to use the target language outside the classroom demonstrate much lower level of language competencies. This can be overcome by. एक प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन यहाँ पर आपको बताना है, ठीक है। वो क्या हो सकता है, इस चीज़ को कैसे कम किया जा सकता है। अब आप समझे कि क्वेश्चन नंबर 14 में क्या परेशानी आ रही है स्टूडेंट्स को, जिसको ओवरकम करने के लिए आप कौन सा फॉर्मूला या कौन सी चीज़ को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, इसको हिंदी में मैं अभी एकदम से एक्सप्लेन नहीं करती हूँ, आप क्वेश्चन को समझ सकते हैं, ठीक है। फिर अब पूरा ऑप्शन पढ़ लेते हैं, फिर समझने का ट्राई करते हैं। Conducting test periodically to motivate them to learn, giving them a set of commonly used sentence and vocabulary which they are expected to use, setting separate tasks which are easier with more time to complete them, या फिर engage them with an specific language focused task which are indirectly monitored by their group leaders. तो देखिए क्या लग सकता है आपको, यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्हें अवसर नहीं मिल पा रहा है, which do not have opportunities, उन्हें अवसर नहीं मिल पाए हैं to use the target language, क्या कि वो टारगेट लैंग्वेज को क्लासरूम के बाहर जाकर यूज़ कर पाए, ठीक है। This can be overcome, overcome by, इस चीज़ को हम लोग कैसे ओवरकम कर सकते हैं, ठीक है। हम उनके टेस्ट करवा सकते हैं, conducting test periodically to motivate they, to motivate them to learn. हम यदि बच्चों के टाइम टू टाइम टेस्ट करवाते रहेंगे तो बच्चों को एक मोटिवेशन आएगा। Giving them a set of commonly used sentence and vocabulary which they are expected to use. हम उन बच्चों को कुछ एक सेट दे सकते हैं जहाँ पर, अ, कुछ कॉमन वर्ड्स होते हैं जो कि डेली लाइफ में बोले जाते हैं, जिससे क्या करें कि वो उसको पढ़कर काम चला ले अपना। Setting separate task which are easier with more time to complete them. कुछ ऐसे टास्क परफॉर्म करवा सकते हैं, सेपरेटली टास्क परफॉर्म करवा सकते हैं जो कि with taking with more time to complete them, ठीक है। उसके बाद है engaging them with an specific language focused task which are indirectly monitored by their group leaders. अब आप इस क्वेश्चन को समझो, हिंदी मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। इसमें बोल रहा है कि बच्चों को, ऑप्शन डी ये बोल रहा है कि एंगेज देम, मतलब कि बच्चों को एंगेज रखा जाए कुछ स्पेस-, स्पेसिफिक लैंग्वेज फोकस्ड टास्क, जो भी वो लैंग्वेज आउटसाइड द क्लासरूम बोलना चाहते हैं उसमें उन्हें एंगेज रखा जाए, बिजी रखा जाए, ठीक है। Which are indirectly monitored by the group leaders. Indirectly मतलब कि जैसे टीचर क्या करता है, डायरेक्टली बच्चों को मॉनिटर करता है, तो यहाँ पर ग्रुप के कुछ ऐसे लीडर बना दो जो इनडायरेक्टली उन बच्चों को मॉनिटर करेंगे कि वो उस लैंग्वेज का सही से यूज़ कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं आउटसाइड द क्लासरूम। तो इसका मीनिंग, इसका सेंस यहाँ पर क्या निकल रहा है क्वेश्चन का।
तो देखिए क्या चीज़ आपको सही लग रही है, क्या periodically time to time test करवाने से ऐसा होता कि बच्चा क्लास के बाहर जाकर उसी लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर पाता? तो हम लोगों ने तो इंग्लिश के बचपन से लेकर अभी तक हज़ारों टेस्ट दे दिए, फिर भी हम लोग इंग्लिश में इतने परफेक्ट क्यों नहीं हो पा रहे हैं? तो ये टेस्ट वाली चीज़ गलत है। टीचर ने हमें बहुत सारे वोकेबलरी, इवन टीचर हमें बीच बीच में सैटरडे को थोड़े वो भी सेंटेंस भी सिखाती थी कि आप खाना खाते हैं तो सीता गाना गाती है, सीता खाना खाती है, सीता बर्तन धोती है, तो वो तो डेली यूज़ के सेंटेंस है, फिर भी हम लोग क्यों नहीं कम्युनिकेट कर पाए? तो टीचर के द्वारा वोकेबलरी के सेट देने के बाद भी हम लोग कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। अलग से टास्क परफॉर्म करवा दो जो कि इजी है, सेपरेट, मतलब क्लास के अलावा अलग से कुछ टास्क परफॉर्म करवाओ, बट वो चीज़ें टाइम बहुत ज़्यादा लेगी। इसने यहाँ पर हिंट भी दे दी है कि which more with more time to complete them, उनको कंप्लीट करने में बहुत टाइम लगेगा, जो कि हमारा क्लास का जो टाइम है उसको यहाँ पर बिगाड़ सकता है। तो ये चीज़ भी गलत है। ऑप्शन क्या आप उन्हें बिजी रख सकते हैं, आप उनको बिजी रख सकते हैं, engage them with an specific language focused task. मान लो बच्चों को बाहर इंग्लिश में कम्युनिकेट करना है तो बच्चों को आप कुछ ऐसे टास्क परफॉर्म करवा सकते हो, कुछ ऐसे एक्टिविटी करवा सकते हो, ठीक है, ताकि जिसमें आ, बोल सकते हैं कि क्लास टीचर जो है उसमें इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं रहेगा, हो सकता है बच्चे शाई फील करते हो, तो यहाँ पर ग्रुप लीडर जो उन्हीं के बीच में से कोई बच्चा है उनको इनडायरेक्टली मॉनिटर कर सकता है और कोई भी दिक्कत आ रही होगी तो वो उस लीडर से बातचीत कर सकते हैं। तो engage them in specific language focused task which are indirectly monitored by the group leaders, इसका सही आंसर होगा। So the right answer is option number D, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर रहे हैं। ये आपका होमवर्क है, जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। Knowledge of more than one language क्या होता है? Cause interference in learning a new language, become a burden to the teacher in the language classroom, confuses learners while learning a new language, is very helpful in teaching and learning a new language. तो हम मोर देन वन लैंग्वेज, बच्चों को एक से ज़्यादा भाषा का ज्ञान होना क्यों इम्पोर्टेंट है या क्यों अच्छा है, ठीक है, क्या होगा वो आपको देखना है, ठीक है। अच्छा है, बुरा है, हेल्पफुल है, जो भी है वो चीज़ आपको यहाँ पर बतानी है। स्क्रीनशॉट ले लो, कमेंट बाहर कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करना है इसका आंसर क्या होगा, ओके। चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। सेशन को आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, तभी हम लोग इस सेशन को कंटिन्यू रख पाएंगे, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा स्टूडेंट अभी हमसे जुड़ नहीं पा रहे, तो फिर ये सेशन ऐसा ना हो कि बंद कर दिया जाए बीच में। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिए ताकि और ज़्यादा स्टूडेंट इस सेशन से जुड़ पाएँ, ठीक है। फिर हम इस क्लास को डेली 9 पी एम पर कंटिन्यू कर पाएंगे, ओके। और यदि आप कोई भी क्लासेस परचेस करना चाहते हैं, चाहे वो सी डी पी की हो, इंग्लिश की हो, मैथ्स की हो, okay, whatever which subject you want to purchase, आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दे दिए गए हैं, ठीक है। तो आप कोई भी डाउट हो रिलेटेड टू दिस क्लासेस, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेगी आप हमसे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। और रिलेटेड टू योर mptet और सीटेट एग्जाम कोई भी आपको डाउट हो तो आप हमसे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you for watching. और आंसर कमेंट बॉक्स में जाकर आप ज़रूर करेंगे विथ रीज़न कि इसके पीछे का रीज़न क्या होगा, ठीक है। Thank you very much.